नमस्कार, स्वागत है आपका Jan Sandesh Times में। मैं हूं किरण। खबर cricket की गलियों से। cricket के मैदान पर रचे गए इतिहासों को अगर लिखना शुरू किया जाए तो ना जाने कितनी लंबी सूची तैयार हो जाए, लेकिन कल मुंबई के वानखेड़े मैदान में इंडिया वर्सेस newzealand टेस्ट मैच के दौरान जो हुआ वो सदियों में एक बार होता है। मुथैया मुरली धरन, शेन वॉर्न, कपिल देव, रिचर्ड हेडली, वसीम अकरम, ग्लेन मैग्रा और ना जाने कितने बड़े-बड़े ऐसे धुरंधर हैं जो कमाल नहीं दिखा सके, वो कमाल करके दिखाया है कल न्यूज़ीलैंड के स्पिनर एजाज़ पटेल ने। जी हाँ, एजाज़ ने एक ही पारी में पूरे 10 विकेट अपने नाम करके सबको चौंका दिया। इस मैच से पहले किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि वो ऐसा करने वाले दुनिया के तीसरे गेंदबाज बन जाएंगे। जी हाँ, तीसरे गेंदबाज। हम आपको उन दो गेंदबाजों का भी नाम बताएंगे, मगर आइए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आखिर किन बल्लेबाजों को एजाज़ ने कल एक-एक करके पवेलियन पहुंचाया। विकेट नंबर 1 शुभमन गिल, फिर दूसरा विकेट गिरा चेतेश्वर पुजारा का, फिर क्रम से विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, वृद्धिमान साहा, रवि अश्विन, शतकवीर मयंक अग्रवाल, अक्षर पटेल, जयंत यादव और फिर मोहम्मद सिराज। इसी के साथ हो जाता है एजाज़ पटेल का परफेक्ट 10। आइए अब आपको बता देते हैं कि इससे पहले ये उपलब्धि किन दो लोगों के हिस्से में पड़ी है। पहले हैं इंग्लैंड के जिम लैकर और दूसरे भारत के अनिल कुंबले। जिम लैकर ने 1956 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो 1999 में अनिल कुंबले ने पाकिस्तान के खिलाफ ये करिश्मा करके दिखाया था। अब आपको बता दें कि एजाज़ भले ही न्यूज़ीलैंड की तरफ से खेलते हैं, मगर एजाज़ पटेल का जन्म भी मुंबई में ही हुआ है और एजाज़ को इस बात का बहुत गर्व है कि उन्होंने मुंबई के वानखेड़े में इतनी शानदार पारी खेली। अभी के लिए इतना ही। खेल जगत की और ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए Jan Sandesh Times.